हेलो एवरीवन, वेलकम. आज के क्लास में हम लोग नए टॉपिक को शुरू करेंगे। लास्ट क्लास में हम लोगों ने कंजम्पशन फंक्शन टॉपिक जो था हमारा, जो चल रहा था, हमने उसको फिनिश कर लिया है। उसके मीनिंग, उसके तीनों टाइप ऑफ प्रेजेंटेशन के साथ, टेक्सचुअल, टैबुलर एंड ग्राफिकल। साथ ही साथ हम लोगों ने कंजम्पशन फंक्शन के टाइप्स डिस्कस किए हुए हैं लास्ट क्लास में, जहाँ पे हम दो टाइप डिस्कस कर चुके हैं, average propensity to consume and marginal propensity to consume. आज के क्लास में उसके नेक्स्ट टॉपिक को शुरू करेंगे जो कि है सेविंग फंक्शन। ठीक कंजम्पशन फंक्शन की तरह ही सेविंग फंक्शन को भी हम डिस्कस कर लेंगे, उसके तीनों टाइप्स ऑफ प्रेजेंटेशन को देखेंगे, टेक्सचुअल, टैबुलर एंड ग्राफिकल। साथ ही साथ सेविंग फंक्शन के भी हम टाइप्स को डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास को, जहां पे हम बात कर रहे हैं सेविंग फंक्शन। सेविंग फंक्शन को ही हम प्रोपेंसिटी टू सेव के नाम से जानते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि सेविंग फंक्शन का मतलब क्या है। तो जैसा फंक्शन टर्म के बारे में हमको पता है, ठीक उसी तरह से सेविंग फंक्शन जो है हम, अ, उसको उसी तरह से डिफाइन करेंगे। फंक्शन का मतलब होता है फंक्शनल रिलेशनशिप। तो जो भी फंक्शनल रिलेशनशिप होता है between the savings and income, corresponding level of national income, उन दोनों के बीच के फंक्शनल रिलेशनशिप को हम सेविंग फंक्शन के नाम से जानते हैं। Saving function expresses the functional relationship between saving and national income. इसमें हम बात ये करते हैं कि इनकम का कितना हिस्सा सेव किया जा रहा है, उसे हम प्रोपेंसिटी टू सेव भी कहते हैं। इनकम का वो हिस्सा जो सेव कर लिया जा रहा है, तो that is called propensity to save. इसको, इस इक्वेशन को, मतलब इस रिलेशनशिप को हम एक इक्वेशन के फॉर्म में भी दिखा सकते हैं, and the form of equation is S is equals to F into Y, जहाँ पे सेविंग जो है वो इनकम का फ़ंक्शन है, इनकम पे डिपेंड करता है सेविंग्स। तो S is equals to F into Y, where S is saving, F is functional relationship and Y is income. Saving function और प्रोपेंसिटी टू सेव जो है वो दिखाता है कि जितने भी हाउस होल्ड्स हैं इकोनॉमी के, वो अलग-अलग लेवल ऑफ इनकम पे डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे, एक गिवन टाइम पीरियड में different different level of income पे कितना अमाउंट ऑफ मनी जो है वो सेव करते हैं या सेव करना चाहते हैं, उसी को हम सेविंग फंक्शन या प्रोपेंसिटी टू सेव कहते हैं। प्रोपेंसिटी टू सेव जो है वो शो करता है डिफरेंट लेवल्स ऑफ सेविंग को, जो कि at different level of income पे किया जाता है in an economy. Same relationship को हमने टेक्सचुअल फॉर्म में देखा, अगर हम इसको टैबुलर फॉर्म में देखते हैं तो सेविंग फंक्शन या प्रोपेंसिटी टू सेव को टैबुलर फॉर्म में देखें तो सबसे पहले हम एक तरफ ले लेंगे इनकम, दूसरी तरफ ले लेंगे कंजम्पशन और फिर ले लेंगे हम एक तरफ सेविंग्स। इस तरह से हम different different level of income पे किए जा रहे सेविंग को डिस्कस कर सकते हैं with the help of tabular presentation, जहां पे हम देखने वाले हैं कि कैसे इनकम के लेवल के चेंज होने पर जो सेविंग है वो भी चेंज होता चला जाता है और जो चेंज है सेविंग और इनकम का वो किस तरह से होता है हमें मेनली ये जानना है, because हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं about the relationship between income and saving. So relationship को डिस्कस करते हुए हमें ये तो जानना ही पड़ेगा कि किस तरह का रिलेशन है बिटवीन सेविंग एंड इनकम। तो देखो, जब इनिशियली ज़ीरो है इनकम तो सेविंग हो रहा है, सॉरी कंजम्पशन हो रहा है फोर्टी। हम सब जानते हैं कि कंजम्पशन जो है वो कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकता, इनकम के ज़ीरो होने पर भी ये ज़ीरो नहीं हो सकता। अब इस स्थिति में जब आपका कंजम्पशन प्रेजेंट है, इनकम ज़ीरो है, तो सेविंग जो होगा वो होगा आपका माइनस फोर्टी, क्योंकि हम सेविंग की मदद से ही कंजम्पशन कर रहे हैं। ठीक उसी तरह से जब इनकम ज़ीरो से बढ़ कर के हंड्रेड हो जाएगा तो कंजम्पशन भी बढ़ेगा और बढ़ कर के हो गया है वन ट्वेंटी। यहाँ पे जब हम सेविंग निकालेंगे तो सेविंग निकल कर आएगा हमारा माइनस ट्वेंटी, क्योंकि हम कंजम्पशन कर रहे हैं जो कि एडिशनल है इनकम से, इनकम से अधिक हम कंजम्पशन कर रहे हैं, इसलिए सेविंग हमारा ज़ीरो होगा, नेगेटिव होगा। फिर यहाँ पे हमारा इनकम बढ़ा, कंजम्पशन भी हमने बढ़ाया, जितना इनकम है हमने उतना ही कंजम्पशन बढ़ा दिया, तो यहाँ पे सेविंग हो गया है ज़ीरो।
क्योंकि कुछ सेव ही नहीं कर रहा है, सेविंग ज़ीरो है क्योंकि कंजम्पशन इनकम के बराबर है। फिर इनकम बढ़ा 300, हमारा कंजम्पशन भी बढ़ेगा 200 से 280। और जब हम सेविंग की तरफ देखेंगे तो हमारा सेविंग अब हो रहा है that is 20। ये सारे वैल्यूज़ हमने करोड़ में लिए हुए हैं, तो चलो 20 करोड़। अब यहाँ पे 20 करोड़ का सेविंग कैसे हो रहा है? क्योंकि कंजम्पशन इनकम से कम है, इनकम है 300, कंजम्पशन है 280 करोड़, यहाँ पे सेविंग जो है वो 20 करोड़ का हो रहा है। नेक्स्ट हमारा इनकम हमने एक बार और बढ़ाया तो हमारा कंजम्पशन बढ़ा और हमने देखा कि हमारा जो सेविंग्स है वो भी बढ़ गया है। देखो इनकम था 400, कंजम्पशन है 360, सेविंग बढ़ गया और बढ़ करके हो गया 20 से 40। तो that in shows कि कंजम्पशन के बढ़ने के साथ साथ इनकम तो बढ़ता ही, इनकम के बढ़ने के साथ साथ कंजम्पशन तो बढ़ता ही बढ़ता है। साथ ही साथ अब हम देख रहे हैं कि हम सेविंग्स के बारे में जान रहे हैं तो सेविंग्स भी धीरे धीरे हमारा बढ़ता जाता है जैसे जैसे इनकम बढ़ता है। इनकम एक बार फिर से हमने 400 से 500 कर दिया, कंजम्पशन 360 से बढ़ के 440 हो गया और जब हमने सेविंग निकाला तो वो हमें 60 मिला। That indicates कि सेविंग्स जो है वो धीरे धीरे इंक्रीज होता चला जाता है जैसे जैसे इनकम लेवल जो है वो बढ़ता है। यानी कि सेविंग और इनकम के बीच में कैसा रिलेशनशिप हमने देखा, तो वो रिलेशनशिप हमने पाया डायरेक्ट पॉजिटिव रिलेशनशिप पाया हमने। इसी को अगर हम लोग ग्राफ के फॉर्म में देखें, सेविंग फंक्शन को ही हम लोग ग्राफिकल फॉर्म में अगर देखते हैं तो हमें सेम रिलेशनशिप समझ में आ जाएगा सेविंग और इनकम के बीच में। इसको हम कर सकते हैं, इसको हम बनाते हैं एक्स और वाई एक्सिस सबसे पहले, जहाँ पे हम नेगेटिव इंटरसेप्ट भी दिखाएंगे, that is Y dash Y, यहाँ पे ओरिजिन है, this is the X axis. X axis पे हम ले लेते हैं इनकम और वाई एक्सिस पे हम दिखाते हैं सेविंग्स को। अब इनकम और सेविंग हमने ले लिया है एक्स और वाई एक्सिस पे, जब हम सेविंग का कर्व बनाएँगे, लाइन बनाएँगे, तो देखो वो नेगेटिव इंटरसेप्ट से शुरू होगा, क्योंकि इनिशियली सेविंग नेगेटिव में है जब इनकम ज़ीरो है। तो ज़ीरो लेवल पे सेविंग जो है वो नेगेटिव है, जिसकी वजह से हमारा जो सेविंग का कर्व है वो नेगेटिव इंटरसेप्ट से शुरू होकर के धीरे धीरे अपवर्ड राइजिंग हमें दिखेगा। इसको आप पॉइंट वाइज करके भी बनाओगे तब भी ये आपका इसी शेप का बनेगा, मतलब नेगेटिव से शुरू होकर के अपवर्ड राइजिंग जाएगा। यहाँ पे ये आपका सेविंग फंक्शन को दिखा रहा है या सेविंग्स कर्व है ये एस एस। नेगेटिव से ये शुरू हो रहा है, इसका मतलब है कि जितना सेविंग्स हमारा नेगेटिव होगा, सेविंग्स यहाँ पे जितना नेगेटिव है उसी के बराबर हमारा यहाँ पे क्या है, ऑटोनॉमस कंजम्पशन है, क्योंकि कंजम्पशन जो है वो हमारा कभी भी ज़ीरो नहीं होता। तो हम कंजम्पशन करते हैं भले इनकम रहे ना रहे, और जब इनकम के ना होने पर हम कंजम्पशन करते हैं तो वहाँ पे जो सेविंग होता है वो नेगेटिव होता है। तो नेगेटिव सेविंग की वजह से saving curve Y dash axis से शुरू होगा और ये जो पूरा का पूरा एरिया है, this area indicates dissaving. Dissaving को ही हम लोग नेगेटिव सेविंग भी कह सकते हैं, जहाँ पे सेविंग हमारा हो नहीं रहा बल्कि जो सेविंग्स है वो हमारे खर्च हो रहे हैं। तो this is called dissaving और नेगेटिव सेविंग। एक पॉइंट आता है जहाँ पे सेविंग का लाइन इनकम के लाइन को कट करता है, इसको हम ई पॉइंट कह सकते हैं। इस पॉइंट को हम नाम देंगे break even point. Break even point पर जो सेविंग्स होता है वो ज़ीरो होता है, क्योंकि ये एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, कट कर रहा है which means यहाँ पे सेविंग ज़ीरो है। ठीक, ज़ीरो इसलिए क्योंकि यहाँ पे इनकम और कंजम्पशन एक दूसरे के बराबर हैं, और जहाँ पे इनकम और कंजम्पशन बराबर होते हैं उसको हम ब्रेक इवन पॉइंट कहते हैं। फिर आफ्टर ब्रेक इवन पॉइंट जो, जो एरिया है, जो गैप दिखता है बिटवीन सेविंग एंड इनकम, वो पूरा का पूरा एरिया इंडिकेट करता है सेविंग्स को। ये एरिया दिखाता है सेविंग्स को, जिसको आप पॉजिटिव सेविंग भी कह सकते हो। क्यों पॉजिटिव सेविंग कह रहे हैं? क्योंकि अब इनकम जैसे जैसे बढ़ रहा है हमारा जो सेविंग्स है वो भी इंक्रीज हो रहा है। तो ब्रेक इवन पॉइंट के बाद सेविंग जो होता है वो बढ़ने लगता है, पॉजिटिव होता है, जिसकी वजह से सेविंग का जो कर्व है वो अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है। और before the break even point जो सेविंग्स है वो नेगेटिव होता है, जिसको हम डिससेविंग कहते हैं। ब्रेक इवन पॉइंट पे सेविंग हमारा ज़ीरो होता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं अबाउट the saving curve. साथ ही साथ सेविंग कर्व का एस एस को हम से हम यहाँ पे सेविंग कर्व दिखा रहे हैं और सेविंग कर्व अपवर्ड राइजिंग है, which means कि सेविंग कर्व का स्लोप कैसा है, पॉजिटिव है, पॉजिटिव स्लोप है सेविंग कर्व। पॉजिटिव स्लोप होने का कारण है कि जैसे जैसे इनकम बढ़ता जाता है ठीक वैसे वैसे सेविंग्स भी हमारा इंक्रीज होता जाता है। So there is positive relationship between income and savings, that's why the saving curve slopes upward और saving curve has a positive slope, जिससे कि हम देख पाते हैं कि इनकम बढ़ता जाएगा, सेविंग्स भी बढ़ता जाएगा। तो इस तरह से सेविंग फंक्शन जो है वो हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। उसके मीनिंग के साथ साथ हम लोगों ने उसके इक्वेशन के फॉर्म को देख लिया, उसके टैबुलर फॉर्म को देख लिया और उसके ग्राफिक, ग्राफिकल फॉर्म को भी देख लिया। अगर आपसे सेविंग फंक्शन पूछा जाता है और सेविंग फंक्शंस के डिटेल फॉर्म आपसे पूछे जाते हैं, मतलब सेविंग फंक्शन को एक्सप्लेन कीजिए सिक्स मार्क्स में, तो आपको इसका मीनिंग लिख करके इसके टैबुलर फॉर्म को लिख के इसका ग्राफिकल फॉर्म भी बनाना होगा। यहाँ पे सेविंग फंक्शंस तो कंप्लीट होता है। अब हमको प्रोपेंसिटी टू सेव या सेविंग फंक्शन के जानने हैं टाइप्स, कितने टाइप हैं प्रोपेंसिटी टू सेव के, सेविंग फंक्शन के। और जब हम टाइप की बात करेंगे तो हमें दो टाइप देखने को मिलेंगे। एक है एवरेज प्रोपेंसिटी टू सेव, जिसको हम ए पी एस के नाम से जानेंगे, और दूसरा है मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव, जिसको हम एम पी एस के नाम से जानते हैं। इन दोनों ही कॉन्सेप्ट के हम लोगों को कंबाइन में मीनिंग जान लेना है, क्या है एवरेज प्रोपेंसिटी टू सेव, क्या है marginal propensity to save, meaning जानेंगे। इनका हम फॉर्मूला जान लेंगे, जिसको आप सिंबॉलिक फॉर्म कह सकते हैं, फॉर्मूला कह सकते हैं। तो सिंबॉलिक फॉर्म हम इसका देख लेंगे। साथ ही साथ हम लोग इसको एक एग्जाम्पल से भी क्लियर करेंगे, एक एक एग्जाम्पल भी देखेंगे। और सेविंग फंक्शन में के जो टाइप हैं ए पी एस और एम पी एस, इन दोनों के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हम डिस्कस करेंगे with the help of a table और अ डायग्राम अगर ज़रूरत पड़ती है तो। और इस तरह से हम लोग सेविंग फंक्शन के जितने भी, अ, टाइप्स हैं हमारे, दो टाइप हैं, just like the consumption function cover करेंगे। तो जो टाइप हम कवर करेंगे सेविंग फंक्शन के या प्रोपेंसिटी टू सेव के, जिसमें एपीएस और एमपीएस है, ये दोनों हम लोग नेक्स्ट क्लास में शुरू करेंगे because uh, आज के क्लास में हम saving function and propensity to save के मीनिंग को जान करके आज का क्लास हम यहीं पे फिनिश करते हैं। तो आप लोगों का काम है सेविंग फंक्शन के मीनिंग को अच्छे से समझ लेना, टैबुलर फॉर्म को समझ लेना, इसके ग्राफिकल फॉर्म को समझ लेना और नेक्स्ट क्लास का वेट करना जहाँ पे हम लोग types of propensity to save को डिस्कस करेंगे। Thank you.